Welcome friends in Healths Rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एट causes of abortion और miscarriage in first trimester of pregnancy. यदि हम इनकी बात करें तो मैं आपको पहले बता देना चाहता हूँ कौन कौन से कारण होते हैं। तो सबसे पहला कारण होता है हार्मोनल इम्बैलेंस, जैसे कि टीएसएच हार्मोन है या प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, इन सभी के बारे में हम डिटेल में भी बात करेंगे। दूसरा कारण होता है क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज, जिसको गुणसूत्र बोलते हैं। तीसरा कारण होता है ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स, इसको भी हम डिटेल में बात करेंगे कि वो कौन-कौन से ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं। साथ-साथ में कुछ लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर, जैसे कि कोई बहुत ज़्यादा ओबीज है, सिगरेट पीता है, शराब पीते हैं, बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं, या फिर कुछ डाइट ऐसी होती है जिनकी लेने की वजह से हो सकता है, या आयनाइजिंग रेडिएशन है। उसके अलावा यदि किसी को इन्फेक्शन है pregnancy के केसेस में, जैसे टॉर्च इन्फेक्शन, जिसको बोलते हैं टॉक्सोप्लाज्मा, रुबेला, साइटोमेगालोवायरस और H S V one and two infection. साथ साथ में यदि फीमेल की एज पर भी डिपेंड करता है कि वो कौन सी एज है, ये भी हम डिटेल में बात करेंगे। साथ साथ में कुछ मेडिसिन्स या कुछ इंजरीज वगैरह भी होती हैं, स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ भी होती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, फर्स्ट trimester में प्री मैच्योर abortion या Miscarriage हो सकता है। अब यदि हम डिटेल में बात करें तो पहला जो हार्मोन होता है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन क्या करता है, कंसीव होने के बाद में ये जो इंडोमेट्रियम वॉल से बेबी को अटैच करके रखता है, जिससे क्या होता है उसको स्टेबिलिटी मिलती है। बट यदि मैं किसी में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल कम है तो ये भी क्या करता है, प्री मैच्योर Miscarriage को बढ़ावा देता है। उसके अलावा दूसरा हार्मोन होता है थायराइड हार्मोन। थायराइड हार्मोन जो होता है बहुत सारे हार्मोन को कंट्रोल करता है, और यदि थायराइड हार्मोन का लेवल डिस्टर्ब है तो इसकी वजह से भी प्री मैच्योर Miscarriage हो सकता है। उसके अलावा दूसरा जो कारण होता है क्रोमोसोम्स और जीन का म्यूटेशन, या इसके अंदर डिलीशन, डुप्लीकेशन या म्यूटेशन। मतलब हमारे जो शरीर होता है उसमें क्या होता है, 22 क्रोमोसोम्स ऑटोसोम्स होते हैं और 23 जो होता है वो सेक्स क्रोमोसोम्स होता है। यदि क्रोमोसोम में किसी तरीके से एबनॉर्मलिटी है तो ये भी क्या करते हैं, इसकी वजह से भी प्री मैच्योर Miscarriage हो सकता है। उसके अलावा pregnancy में कुछ इन्फेक्शन होते हैं फर्स्ट trimester में, जैसे कि रुबेला है, साइटोमेगालोवायरस है, बैक्टीरियल वेजिनोसिस है, एचआईवी है, क्लेमाइडिया है, गोनोरिया है, सिफिलिस है, मलेरिया या एचएसवी वगैरह के जो इन्फेक्शंस हैं, ये भी क्या करते हैं, हैं Miscarriage को बढ़ावा देते हैं। उसके अलावा यदि जो सर्विक्स है उसमें स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ है, मतलब यदि सर्विक्स की जो लेंथ है वो कम है, शॉर्ट है, तो इसकी वजह से भी क्या होता है, जो, जो होता है प्रीमैच्योर Miscarriage या abortion हो सकता है। उसके अलावा जिन महिलाओं में डायबिटीज़ ज़्यादा होती है, डायबिटीज़ का लेवल या ग्लूकोज का लेवल डिस्टर्ब होता है, उनमें भी Miscarriage होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। उसके अलावा यदि हम बात करें।
तो जिन महिलाओं में पहले से पीसीओडी की बीमारी होती है, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ या डिसऑर्डर, जिसके बारे में मैंने अन्य वीडियो में डिस्कस किया है, तो इन महिलाओं में भी नॉर्मल महिलाओं से लगभग 10 से 15 प्रतिशत चांसेस Miscarriage के ज़्यादा होते हैं। उसके अलावा कुछ ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं, जैसे कि जिसमें क्या होता है, शरीर की जो इम्यूनिटी होती है अगेंस्ट में काम करने लगती है, तो ये भी जो होता है इसकी वजह से भी abortion या Miscarriage हो सकता है, जैसे कि एएनए का लेवल डिस्टर्ब है, या फिर उसके अलावा यदि एंटीफॉस्फोलिपिड एंटीबॉडीज़ में डिस्टर्बेंस है या एप्ला में, जिसको ल्यूपस एंटीकोगुलेंट्स या बीटा टू ग्लाइकोप्रोटीन या एंटीकार्डियोलिपिन एंटीबॉडीज़ का लेवल डिस्टर्ब वगैरह है, तो इसकी वजह से भी क्या होता है, प्री मैच्योर abortion या Miscarriage हो सकता है, क्योंकि ये क्लॉट को बढ़ावा देते हैं। उसके अलावा जैसे हमने बात करी कि लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर्स है या लाइफ स्टाइल हैबिट्स होती हैं, जैसे स्मोकिंग है, अल्कोहल का कंजप्शन वगैरह ज़्यादा है, या फिर दूसरे अन्य फैक्टर जो होते हैं वो भी क्या करते हैं, इस चीज़ को बढ़ावा देते हैं। साथ साथ में कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जैसे कि मीजोप्रोस्टोल है, रेटिनॉइड्स है, मीथोट्रेक्सेट है, या पेन किलर जैसे कि non steroidal anti inflammatory drugs वगैरह जैसे आइबुप्रोफेन है जो दर्द के लिए लेते हैं, उसकी वजह से भी काफ़ी बार साइड इफेक्ट देखा जाता है और ये भी Miscarriage को बढ़ावा देता है। साथ साथ में यदि हम बात करें एज के ऊपर, तो जिन महिलाओं की एज pregnancy के दौरान तीस वर्ष या उससे कम होती है तो उनमें Miscarriage के चांसेस लगभग दस प्रतिशत होते हैं। बट यदि इनकी एज जो होती है तीस या उससे अधिक होती है, मतलब पैंतीस साल है या उससे अधिक होती है, तो इनमें Miscarriage होने के चांसेस लगभग तीस से चालीस प्रतिशत तक बढ़ जाते हैं। अब यदि हम बात करें कि पहली तिमाही में Miscarriage को कैसे आप अवॉइड कर सकते हैं, कैसे इनिशियल उसके ऊपर स्टेप ले सकते हैं, तो उसके लिए सबसे पहला है अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और कुछ टेस्ट हैं जैसे कि अल्ट्रासोनोग्राफी टेस्ट है, आप ये हर महीने करवाते रहें। उसके अलावा मैटरनल मार्कर जैसे डबल मार्कर टेस्ट है, फर्स्ट trimester pregnancy में करवाएं। साथ में इन्फेक्शन के लिए आप टॉर्च टेस्ट करवा सकते हैं। साथ में अपने थायराइड प्रोफाइल टेस्ट है, H I V, H B S A G, C B C with E S R, blood group, साथ में blood glucose, fasting P P, lipid profile, urine examination, routine microscopic, इसके अलावा vitamin D, vitamin B twelve और आयरन प्रोफाइल टेस्ट जो है आप करवा लें। तो इससे क्या होगा, आपको पता चलेगा कि आपके शरीर में कोई पहले से प्रॉब्लम तो नहीं है। ये सारे जो फैक्टर होते हैं आगे चल के ये भी जो होता है इनके लेवल अप या डाउन या अबनॉर्मलिटी की वजह से ये भी Miscarriage को बढ़ावा देते हैं। साथ साथ में आपको ध्यान रखना है, आपको ज़्यादा मेहनत वाला काम नहीं करना है, ज़्यादा आपको चढ़ाई नहीं करनी है, स्टेयर्स वगैरह कम इस्तेमाल करना है, साथ में कैफ़ी वगैरह है, कॉफ़ी का कम इस्तेमाल करना है। साथ में आपको हेल्दी डाइट लेनी है। डाइट अपने डॉक्टर से डिस्कस कर सकते हैं, जैसे कि आपको डाइट में पपाया है या पीचेज है या दूसरी अन्य चीज़ें होती हैं, पाइनएप्पल वगैरह, उनका कम सेवन करना है या ना ही करना है, क्योंकि ये भी चीज़ जो फूड होते हैं ये भी Miscarriage को बढ़ावा देते हैं।
उसके अलावा आप हल्की फुल्की एक्सरसाइज वगैरह कर सकते हैं, नॉर्मल छोटे मोटे घर के काम भी आप आराम से कर सकते हैं। उसके अलावा आपको याद रखना है कि जैसे अल्कोहल है, सिगरेट है, स्मोकिंग है, तंबाकू है, इन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है क्योंकि इससे आपकी pregnancy पर असर पड़ सकता है। सो, इस वीडियो में हमने पता किया कि Miscarriage के क्या कारण हो सकते हैं और उसके लिए आप कैसे अपने आप को तैयार कर सकते हैं, उसे कैसे बचाव कर सकते हैं, कौन-कौन से टेस्ट करवा सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए आप अपने नज़दीकी जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं उनसे भी डिस्कस कर सकते हैं, उनसे रेगुलर चेकअप आप ज़रूर करवाइए। इससे रिलेटेड कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं और अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करना ना भूलें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.